Aa gya aap ka dost manoj aur aap dekh rahe hain art of paisa. दोस्तों आज हम बात करेंगे एक ऐसे strategy के बारे में जो बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा इस zerodha के प्लेटफॉर्म पे। कैसे मिलेगा देखिए, पहले ये पेड हो रहा था लेकिन अब पेड हटा के बिल्कुल फ्री कर दिया है, यानी आप फ्री में फ़ायदा उठा सकते हैं। अगर कंटिन्यू आप लॉस कर रहे हैं तो उस लॉस को आप इस पर रिकवर कर सकते हैं, धीरे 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 करके आप रिकवर कर सकते हैं। तो क्या करना है, देखिए zerodha मैंने ओपन किया है, तो उसके बाद zerodha ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा। कहाँ देखना पड़ेगा, यानी आप निफ्टी में ट्रेड करते हैं या बैंक निफ्टी में ट्रेड करते हैं, जिसमें आप ट्रेड करते हैं उसको आपको उस चार्ट का ऑप्शन चेन निकालना पड़ेगा। तो मैं बैंक निफ्टी का ऑप्शन चेन एक बार निकाल लेता हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग इसी पे ट्रेड करते हैं बैंक निफ्टी में। ठीक है, देखिए दोस्तों ये सेंसिबल की तरफ से ये ऑप्शन चेन निकलता है, ये zerodha का ऑप्शन चेन नहीं है, ये सेंसिबल की तरफ से निकलता है, क्योंकि सेंसिबल और zerodha दोनों एक साथ हो गए हैं। ठीक है, तो हमें क्या करना है, यहाँ पे ऑप्शन चेन को फुल कर देना है, यानी जितने भी ऑप्शन चेन है सारे निकल जाएंगे डिटेल से। तो हमें अब यहाँ पे देख लेना है कि इस तरह से इंटरफेस नज़र आता है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे, यहाँ पे हमें ट्रेड वाले पे जाना है। हम ट्रेड वाले पे क्लिक करेंगे। ट्रेड वाले पे क्लिक करने के बाद इस तरह से इंटरफेस नज़र आएगा। देखिए ये काफ़ी सारे strategy निकल के आ जाते हैं। यहाँ पे वर्चुअल पोर्टफोलियो में निकल जाता है, यानी आप पेपर ट्रेड करना चाहते हैं तो यहाँ से पेपर ट्रेड कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे पॉपुलर strategy बिल्डर यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे इस strategy को हमें लगाना है, यानी यहीं से लोग पैसे कमा रहे हैं, यहीं से आपको फ्री में strategy मिल जाएगा। बाकी बहुत सारे ऑप्शन देख रहे हैं, आप देख सकते हैं पढ़ के क्या-क्या लिखा हुआ है। तो हमें कुछ नहीं करना है, हमें इस पर क्लिक करना है strategy बिल्डर पे। जैसे हम क्लिक करेंगे तो इस तरह से इंटरफेस नज़र आ जाएगा। अब दोस्तों क्या करना है, मान लीजिए आपका मार्केट का व्यू ऊपर की तरफ है, नीचे की तरफ है या साइडवेज है, जिस तरह से है उसी तरह से हमें यहाँ पे strategy लेना है। दोस्तों आपको मालूम होगा कि ट्रेंड तीन होते हैं, या तो वो अप ट्रेंड होता है या डाउन ट्रेंड होता है, नहीं तो साइडवेज होता है। इन तीनों में से कोई सा भी एक ट्रेंड होगा। मान लीजिए जिस दिन ऊपर की तरफ है तो ऊपर वाला ट्रेंड हमें लेना है, नीचे की तरफ है तो नीचे वाला ट्रेंड पे हमें बाई करना है, सेल करना है, और जो साइडवेज है तो साइडवेज वाले, साइडवेज के हिसाब से हमें ट्रेड करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सारे strategy बने हुए हैं। ये बुलिश मार्केट में काम कौन सा करेगा, ये वाला करेगा बुलिश मार्केट का strategy. यहाँ पे बहुत सारे strategy बना हुआ है, देख सकते हैं सारे strategy बने हुए हैं। मैं सारे strategy बना के प्लेलिस्ट में डाला हूँ, प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं सारे वीडियो बना दिया हूँ। यानी बुलिश मार्केट का मैंने बना दिया। अब क्या है दोस्तों, बियरिश मार्केट आ गया, तो बियरिश मार्केट का भी बना दिया हूँ। ये सारे वीडियो मैंने बना दिया बियरिश मार्केट का। ठीक है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो बियरिश वाले सारे strategy आ जाएंगे, यानी सारे strategy मैंने बना दिया है यहाँ पे। तो बियरिश मार्केट का बना दिया है। अब क्या करना है, साइडवेज वाला बच गया तो साइडवेज वाले का आज बनाऊंगा दोस्तों। साइडवेज वाले के बारे में बात करेंगे, यानी हम नेचुरल वाले के बात करेंगे। नेचुरल वाले पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद तो यहाँ पे strategy बने हुए काफ़ी सारे हैं, आपने नाम सुना होगा। देखिए short straddle, iron butterfly, short strangle, short iron कैंडोर, ठीक है, ये नाम बहुत बार आपने सुना होगा। जब सुना होगा तो इस ट्रेड को आप ले सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वाला strategy मैंने बना दिया है, देखिए ये शॉर्ट स्ट्रेडल का मैंने वीडियो बना दिया है, प्लेलिस्ट में डाल दिया है, वहाँ से आप देख सकते हैं। आज हम किस पे बात करेंगे, आज इसके बारे में बात करेंगे, iron butterfly के बारे में, ठीक है। ये strategy के बारे में आपने बहुत बार सुना होगा, ये strategy बहुत ही कमाल की है, यानी साइडवेज में बहुत अच्छा ये काम करता है iron butterfly, ये बेस्ट काम करता है। तो इसीलिए मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ कि किस तरह से काम करता है। देखिए इस पर हम क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद हमारा स्ट्राइक प्राइस निकाल के दे देगा, कौन से स्ट्राइक प्राइस में हमें बाई करना है, किसमें हमें सेल करना है। तो हम क्या करेंगे, ऊपर एक बार देख लेते हैं क्या क्या हमें निकाल के दिया हुआ है, इसको हम डिलीट कर देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे बाई करना है, सेल करना है, यानी दो बाई करना है और दो सेल करना है। यहाँ पे बाई क्या करना है, देखिए यहाँ पे सैंतालीस हज़ार का put बाई करना है, सैंतालीस हज़ार का put बाई करना है। अब यहाँ पे सेल क्या करना है, सैंतालीस हज़ार पाँच सौ का put सेल करना है। ये और तीसरा क्या है, सैंतालीस हज़ार पाँच सौ का ये call सेल करना है। और चौथा क्या है, अड़तालीस हज़ार का call बाई करना है। यानी एक एक लोट में करना है, यहाँ पे एक एक लोट दिख रहा होगा, एक एक लोट में करना है और सबका प्राइस यहाँ पे दिख जाएगा। इसका प्राइस कितना चल रहा है, एक सौ चौदह रुपये चल रहा है। और इसका प्राइस क्या चल रहा है, जो सेलिंग वाले का दो सौ चौहत्तर रुपये चल रहा है, इसका प्राइस ज़्यादा है, ठीक है। और तीसरे का प्राइस क्या चल रहा है, जो हमने सेलिंग किया है तीन सौ रुपये चल रहा है, ठीक है। और बाई का कितना चल रहा है, एक सौ नौ रुपये चल रहा है। यानी देख सकते हैं सारे डिटेल्स यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस निकाल के दिया हुआ है, सबका प्राइस दिया हुआ है, किसमें बाई करना है और किसमें सेल करना है। तो ये तो हमें पता चल गया कि कौन सा स्ट्राइक प्राइस हमें निकालना है। बहुत सारे लोग जो बिगिनर होते हैं उनको स्ट्राइक प्राइस निकालने में काफ़ी कठिनाइयाँ होती है। जो बिगिनर लोग होते हैं वो स्ट्राइक प्राइस नहीं निकाल पाते हैं, वो काफ़ी आउट ऑफ द मनी ले लेते हैं और उनको काफ़ी बड़ा लॉस हो जाता है। तो यहाँ पे आप स्ट्राइक प्राइस निकाल के दे दिया हुआ है, तो यहाँ पे एग्जीक्यूट कर सकते हैं। एग्जीक्यूट करने से पहले एक बात जरूर देखना है कि हमारा फंड का साइज कितना लग रहा है, कितना प्रॉफिट होगा इस ट्रेड में और कितना लॉस होगा। ये ट्रेड लेने से पहले ही हमें देख लेना है, उसके बाद ही हमें एग्जीक्यूट करना है। तो हम एक बार देख लेते हैं, क्या देखेंगे, यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे प्रॉफिट कितना हो रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा यानी मैक्सिमम प्रॉफिट पाँच हज़ार दो सौ चौंसठ रुपये मैक्सिमम प्रॉफिट होगा। और मैक्सिमम लॉस कितना होगा, यहाँ पे बाईस सौ रुपये होगा। यानी जो हमारा मार्केट कहीं भी जाए, ऊपर जाए नीचे जाए, तो हमारा लॉस कितना होगा और प्रॉफिट कितना होगा। समझ गए दोस्तों। अब हम देख लेते हैं प्रॉफिट लॉस तो हमने देख लिया, उसके बाद हम देखेंगे कि फंड का साइज कितना लग रहा है। फंड का साइज भी देखना जरूरी है, अगर हमारे पास पैसे ही नहीं रहेंगे तो हम इस ट्रेड का क्या करेंगे, कैसे एग्जीक्यूट करेंगे। तो हमें फंड का साइज भी देख लेना है। यानी उनतालीस चालीस हज़ार रुपये अगर आपके अकाउंट में है तो ये वाला strategy ले सकते हैं, जो साइडवेज मार्केट में काफ़ी अच्छा काम करता है, ठीक है, काफ़ी अच्छा काम करता है। अगर चालीस हज़ार आपके अकाउंट में है तो इस ट्रेड को ज़रूर लीजिए। छोटे छोटे प्रॉफिट करके आप बड़ा प्रॉफिट कमा सकते हैं, क्योंकि अगर कंटिन्यू मार्केट में बने रहेंगे तो आपको प्रॉफिट होने का चांस काफ़ी बढ़ जाएगा। अगर एक दो दिन में आप चाहेंगे कि प्रॉफिट ज़्यादा कमा ले, मार्केट से ज़्यादा ले ले पैसे, तो मार्केट कभी देगा नहीं, बल्कि ऊपर से ले लेगा।
अकाउंट खाली कर देगा। इसीलिए अगर कंटिन्यू मार्केट में बने रहना है तो इसी तरह से strategy बिल्डर पे जाके आपको जिस तरह से मार्केट है उसी तरह से आपको ट्रेड लेना है। तो भी आपका व्यू है उसी हिसाब से ट्रेड लेना है। ऊपर की तरफ है तो ऊपर वाला strategy लेना है, साइडवेज है तो साइडवेज वाला strategy लेना है और डाउन ट्रेंड है तो डाउन ट्रेंड वाला strategy लेना है। तो हम आज बात कर रहे हैं साइडवेज वाला। साइडवेज मार्केट काफ़ी बार होता है दोस्तों, हफ्ते में दो तीन बार जरूर आ जाता है साइडवेज, यानी छोटे रेंज में मार्केट घूमता रहता है, डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट में घूमता रहता है। तो उस strategy को आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं छोटे रेंज वाले मार्केट में, समझ गए। तो हम यहाँ पे एक बार नीचे देख लेते हैं ग्राफ, ठीक है। ग्राफ में क्या दिख रहा है दोस्तों, ग्राफ में हमें यही दिख रहा है कि मार्केट एक डायरेक्शन में रहेगा तो प्रॉफिट हमारा बढ़ता रहेगा, यानी हमने एक रेंज तय किया है कि इस रेंज के अंदर मार्केट रहेगा तो हमारा प्रॉफिट बढ़ेगा, अगर उस रेंज को तोड़ के बाहर निकलेगा तो हमारा लॉस बढ़ सकता है, यानी लॉस ज़्यादा नहीं बढ़ेगा। यहाँ पे आपको दिखाई दिया होगा कि लॉस कितना होगा, यहाँ पे लॉस मात्र बाईस सौ रुपये ही होगा। अगर रेंज तोड़ के बाहर भी जाता है तभी भी लॉस काफ़ी कम होगा, यानी बाईस सौ रुपये के आसपास में लॉस होगा। तो यहाँ पे एक देख लेते हैं, यहाँ पे क्या देखते हैं दोस्तों, देखिए ये रेंज बना के दिया हुआ है, एक ये रेंज है और ये एक ये रेंज है। रेंज कितना बड़ा बनाया हुआ है यहाँ पे देख सकते हैं, सैंतालीस हज़ार दो सौ का रेंज है और ये सैंतालीस हज़ार आठ सौ साठ का रेंज है, यानी इस रेंज के बीच में मार्केट रहेगा तो काफ़ी बड़ा प्रॉफिट होगा। यहाँ पे देख सकते हैं, ऊपर नीचे करके देख सकते हैं, प्रॉफिट लॉस दिखता रहेगा। जैसे ही इस रेंज से बाहर निकलेगा इधर तो लॉस धीरे धीरे बढ़ता जाएगा। कितना बढ़ेगा देखिए, यहाँ पे बाईस सौ रुपये से ज़्यादा नहीं जा रहा है, और इधर तोड़ के जाएगा तो इधर भी लॉस कितना बढ़ेगा, धीरे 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 देखिए यहाँ पे लॉस बाईस सौ रुपये ही जा रहा है, यानी बाईस सौ रुपये से ज़्यादा लॉस नहीं जा सकता। अगर मार्केट छोटे रेंज में है तो इस स्ट्राइक प्राइस को चुनिए और अप्लाई कीजिए, ठीक है। 2023 को भूल जाइए, 2024 में इस strategy को अप्लाई कीजिए। अगर 2023 में आप काफ़ी लॉस कर रहे हैं तो उसको भूल जाइए और लॉस को इस strategy के थ्रू आप रिकवर कर सकते हैं 2024 में। तो दोस्तों आप पूरी डिटेल से समझ गए होंगे कि किस तरह से काम करता है। दोस्तों मान लीजिए आपने ट्रेड ले लिया तो उसको आपको देखना है कि हमारा लॉस कितना चल रहा है और प्रॉफिट कितना चल रहा है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आना पड़ेगा, यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस टेबल पे यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं सारा डिटेल से लिखा हुआ है। देखिए हमने चार ट्रेड यानी चार ट्रेड लिया था, चार स्ट्राइक प्राइस को हमने बाई और सेल किया था। पहले वाले में क्या हो रहा है, बारह सौ रुपये का लॉस चल रहा है, यानी जो बाई किया था उसका लॉस बारह सौ रुपये चल रहा है, जो सेल किया था उसका सोलह सौ रुपये प्रॉफिट चल रहा है, और जो हमने दूसरा सेल किया था यानी call को सेल किया था उसमें उन्नीस सौ रुपये का प्रॉफिट चल रहा है। यहाँ पे कितना चल रहा है, call का जो हमने बाई किया था उसमें बारह सौ रुपये का लॉस चल रहा है, यानी टोटल आप माइनस प्लस करेंगे तो यहाँ पे टोटल एक हज़ार रुपये का प्रॉफिट चल रहा है, यानी फाइनली आपको एक हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है। यहाँ पे आपको देख सकते हैं एंट्री प्राइस, ये करंट प्राइस। मार्केट में जो आप करंट प्राइस यहाँ पे देख रहे हैं मार्केट अभी क्लोज है, इसीलिए दोनों सेम दिख रहा है। यहाँ पे देख रहे हैं एलटीपी, यानी अभी जो मार्केट में प्राइस चल रहा है वो यहाँ पे दिख रहा है। अभी मार्केट क्लोज है इसीलिए यहाँ पे प्राइस मूव नहीं कर रहा है। मूव कब करेगा? जब मार्केट ओपन होगा। अभी मार्केट क्लोज है तब मैं वीडियो बना रहा हूँ, अगर मार्केट ओपन रहेगा तो सारा प्राइस ऊपर नीचे मूव करेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं, और यहाँ पे ये वाला जो प्रॉफिट दिख रहा है एक हज़ार ग्यारह रुपये, ये भी ऊपर नीचे होता रहेगा। समझ गए दोस्तों। अब हम देख लेते हैं नीचे, नीचे क्या दिया हुआ है। नीचे हमें कुछ नहीं देखना है। यहाँ पे एक बार नीचे कर लेते हैं, नीचे करके दिखाते हैं यहाँ पे क्या दिख रहा है। यहाँ पे कुछ नहीं दिख रहा है, यहाँ पे आई भी दिख रहा है, ग्रीस दिख रहा है, थीटा डी के दिख रहा है, ये सब हमें कुछ नहीं देखना है। हमें सिर्फ यही देखना है कि हमारा strategy बना के दे दिया है, हमें इसी से काम करना है। ठीक है, ये पहला हमें ये देखना है। उसके बाद हमें ये देखना है कि हमारा फंड का साइज कितना लग रहा है। फंड का साइज हमें यही देखना है कि फंड का साइज कितना लग रहा है और प्रॉफिट कितना होगा और लॉस कितना होगा। ठीक है, यही तीन चार चीज़ हमें देखना है। उसके बाद इस ट्रेड को ले लेना है। ट्रेड लेने से पहले हमेशा एक बात का जरूर देखना है कि हमारा लॉस कम से कम होना चाहिए। इस ट्रेड में लॉस कम से कम होना चाहिए और प्रॉफिट कम ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए। यही दो चीज़ हमें देखना चाहिए, लॉस और प्रॉफिट। और फंड का साइज देखना चाहिए, इतना फंड हमारे अकाउंट में है या नहीं है, जब भी जाके हम इस strategy को अप्लाई कर सकते हैं। समझ गए। तो दोस्तों अगर आपके मन में कोई व्यू है, कोई सुझाव है तो कमेंट में ज़रूर कीजिए, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा, उसके बारे में वीडियो ज़रूर बना दूंगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।